यदि आपको हृदय से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या है, जैसे कि हृदय में पीड़ा हो रही हो, हृदय में घबराहट हो रही हो, या आपकी धड़कन हमेशा तेज रहती हो, या आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल हमेशा बढ़ा रहता है, या आप मोटापे से परेशान हैं, इनमें से यदि कोई भी लक्षण आपकी बॉडी में या आपके शरीर में दिखता है तो एकमात्र इलाज हमारे पास है, वो औषधि है, एक औषधि है जिसका नाम है अर्जुन की छाल। आज हम चर्चा करेंगे अर्जुन की छाल के बारे में। अर्जुन की छाल के, के बारे में चर्चा करने से पहले अर्जुन के बारे में सामान्य जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके बाद जानेंगे कि किन-किन बीमारियों में ये मददगार साबित होती है और कैसे इसका प्रयोग करें। नमस्कार, मैं हूं Urmila Singh, Sisodiya medical care में आप सभी का स्वागत है। अर्जुन का वृक्ष एक सदाबहार वृक्ष होता है। सदियों से अर्जुन के पेड़ की जड़ को, इसके फल को और इसके पत्ते को औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा है। अर्जुन का पेड़ बड़ा ही बहुगुणी है, बहुत सारे गुण इसके अंदर समाहित है। जैसे कि इसमें सबसे ज़्यादा टैनिन की मात्रा सबसे ज़्यादा पाई जाती है। इसके अलावा इसमें मैग्नीशियम, पोटेशियम और कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अगर हम वनस्पति की दृष्टि से देखें तो इसका वनस्पतिक नाम terminalia arjuna है। संस्कृत भाषा में इसको वीर वृक्ष या वीर के नाम से भी जानते हैं। हिंदी में इसको अर्जुन, कोह या अंजलि के नाम से भी जानते हैं। अंग्रेजी में इसको मायरोबलान के नाम से भी जानते हैं। प्रकृति में ये शीतल होता है, ठंडे स्वभाव वाला होता है, यानी शरीर को ठंडक प्रदान करता है और स्वाद में ये कसैला होता है। तो ये थी जानकारी अर्जुन के पेड़ के बारे में कि अर्जुन का पेड़ कैसा होता है, इसकी सामान्य जानकारी। सबसे पहली बात हम ये चर्चा करना चाहेंगे कि अर्जुन की छाल हृदय से संबंधित जितने भी रोग हैं, हृदय से संबंधित समस्त रोगों के लिए एक रामबाण औषधि का काम करती है। जैसे हृदय की मांसपेशियों को बल प्रदान करती है, उसको मजबूत करती है। हृदय में अगर धड़कन तेज हो रही हो तो उसको कम करने का काम करती है। हृदय में अगर किसी भी प्रकार का दर्द हो या फिर घबराहट हो, उसको भी कम करने का काम करती है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर लेवल बढ़ा हुआ हो तो उसको भी ब्लड प्रेशर को कम करने में मददगार साबित होती है। यानी कुल मिलाकर के अर्जुन की छाल हृदय रोग के लिए बड़ी ही हितकारी है। इसके अलावा अर्जुन की छाल कई अन्य रोगों में भी काम में आती है, जैसे मूत्र से संबंधित विकार, यानी जैसे किसी को पेशाब में जलन हो रही है, रुक रुक करके पेशाब आ रहा है, या गुर्दे में किसी भी प्रकार की समस्या या सूजन हो तो उन इस रोग के लिए भी अर्जुन की छाल का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति की किसी भी कारण से हड्डी टूट गई हो तो हड्डी को जोड़ने में भी अर्जुन की छाल का बहुत बड़ा योगदान है।
यदि किसी के नाक कान से खून बह रहा हो तो उसमें भी ये दवा बहुत कारगर सिद्ध होती है। इसके अलावा यदि किसी महिला की माहवारी के दौरान अति रक्तस्राव हो रहा, यानी रक्तस्राव ज़्यादा हो रहा है, रक्तस्राव बहुत अधिक मात्रा में निकल रहा है, तो इसका इलाज भी अर्जुन की छाल के द्वारा किया जा सकता है, यानी कि रक्तस्राव को कम किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति के मुंह में छाले हो गए हों और छाले बहुत दिन हो गए मिट नहीं रहे हैं, तो इस बीमारी का इलाज भी इस अर्जुन की छाल से किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति के मुंह पर मुहासे हो गए हों, कील मुहासे हो जाते हैं ना कई बार, तो कील मुहासों को दूर करने के लिए भी अर्जुन की छाल का प्रयोग किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति के पेट में दर्द होता है, पेट में दर्द बना रहता है या गैस बनती रहती है या एसिडिटी की समस्या होती है, तो इस तरह के रोगों को दूर करने के लिए भी अर्जुन की छाल का प्रयोग किया जाता है। अर्जुन की छाल का प्रयोग इसके अलावा बुखार को ख़त्म करने के लिए, यानी बुखार को कम करने के लिए, पीलिया रोग में और इसके अलावा क्षय रोग में भी यह बहुत उपयोगी कारगर सिद्ध हुई है। अब तक हमने जाना कि अर्जुन की छाल क्या होती है और अर्जुन की छाल किन-किन बीमारियों को दूर करने में मददगार साबित होती है। अब हम ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि अर्जुन की छाल का हम कैसे प्रयोग करें। यदि कोई भी व्यक्ति अर्जुन की छाल के पाउडर की एक चम्मच एक कप दूध में मिला करके नियमित रूप से यदि इसका सेवन करता है तो हृदय से संबंधित समस्त बीमारियां दूर हो जाती हैं। जिन महिलाओं को माहवारी के दौरान रक्तस्राव अधिक होता है, इस रक्तस्राव को कम करने के लिए एक कप दूध में एक छोटी चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर मिला लें और उसको उबालें और तब तक उबालें जब तक कि वो आधा कप नहीं रह जाए। आधा कप रहने के बाद उसमें थोड़ी सी मिश्री की मात्रा मिला लें और दिन में तीन बार इसका सेवन करें तो रक्तस्राव में कमी ज़रूर दिखाई पड़ती है। यदि किसी व्यक्ति की हड्डी टूट गई है और हड्डी को जोड़ने के लिए एक कप दूध में यदि एक छोटी चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर अगर नियमित रूप से सेवन करे कोई व्यक्ति तो हड्डी जुड़ जाती है। यदि किसी व्यक्ति के मुंह में छाले हो गए हों तो अर्जुन की छाल के पाउडर में नारियल का तेल मिला करके उसका पेस्ट बना करके छालों में यदि लगाया जाए तो छालों में भी आराम मिलता है। यदि किसी व्यक्ति के कान में दर्द हो रहा हो तो अर्जुन के पेड़ की दो चार पत्तियां तोड़ करके उसका रस निकाल करके दो से तो तीन बूंद अगर कान में डाला जाए तो कान के दर्द में राहत मिलती है। यदि किसी व्यक्ति के पेट में दर्द हो रहा हो या एसिडिटी की शिकायत बनी रहती हो, हमेशा गैस बनी रहती हो, तो इसके लिए अर्जुन की छाल के पाउडर में थोड़ी सी हींग और नमक, स्वादानुसार नमक मिला करके इसका सेवन करने से पेट दर्द में या गैस से संबंधित या एसिडिटी से संबंधित समस्या दूर हो जाती है। यदि किसी व्यक्ति को अपना हृदय मजबूत बनाना है, बलवान बनाना है, ताकतवर बनाना है, तो अर्जुन की छाल को दूध के साथ, गुड़ के साथ और चीनी के साथ भी प्रयोग में लिया जा सकता है।
तो ये थी समस्त जानकारी Arjun ki chal के बारे में। लेकिन एक बात इसमें मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगी कि Arjun ki chal का जो डोज है वो चिकित्सक के अनुसार ही लें, क्योंकि अलग-अलग बीमारियों के लिए अलग-अलग प्रकार का डोज है, इसलिए एक आयुर्वेदिक चिकित्सक से ज़रूर सलाह लेकर के इसका सेवन करें। अगर आपको ये वीडियो किसी भी तरीके से हेल्पफुल लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। नमस्कार।